According to this act. But today we will discuss section 49 which is related to transferee's rights under policy. जैसा कि इसके नाम से ही आपको प्रतीत होगा कि अंतरिति के अधिकारों को संरक्षण प्रदान किया गया है के संदर्भ में, जहाँ पर जो संपत्ति अंतरणकर्ता के द्वारा जो अंतरित की गई, अंतरणकर्ता के द्वारा जो अंतरण की गई है, यदि उस संपत्ति का अंतरण करने से पूर्व ही बीमा कंपनी के माध्यम से उसको इंश्योर्ड करवाया गया है, और इंश्योरेंस इस बात का है कि यदि संपत्ति को कोई भी नुकसान या कोई लॉस होता है, हानि होती है किसी अग्नि के कारण से, उस लॉस या डैमेज की भरपाई इंश्योरेंस कंपनी के द्वारा की जाएगी। ये जो इंश्योरेंस कंपनी की जो शर्त है वो उस प्रॉपर्टी के साथ जुड़ी हुई है जिसका इंश्योरेंस करवाया गया है। तो this section is also related to transfer rights under policy. In this section it has been clear कि where immovable property is transferred for consideration and such property or any part thereof is at the date of the transaction insured against loss or damage by fire. इसका तात्पर्य है कि सेक्शन में स्पष्ट किया गया है कि अंतरणकर्ता के द्वारा संपत्ति का जो ट्रांजैक्शन किया गया है उसमें स्पष्ट रूप से विदित किया गया है कि यह संपत्ति का कोई भी नुकसान आग के कारण से, अग्नि के कारण से होता है तो उसकी भरपाई इंश्योरेंस कंपनी के द्वारा ट्रांसफर को, ट्रांसफर को मतलब संपत्ति के मालिक को किया जाएगा। उस संपत्ति का इंश्योरेंस होने के उपरांत यदि संपत्ति का स्वामी, जिसको हम अंतरणकर्ता कह सकते हैं, वह ऐसी संपत्ति को किसी अन्य व्यक्ति को दे देता है, बेच देता है, अंतरित कर दे, अंतरण कर देता है, तो यहाँ पर यह क्वेश्चन पैदा होता है, क्या अंतरित को भी वो सभी लाभ उस इंश्योरेंस कंपनी के माध्यम से प्राप्त होंगे जो कि संपत्ति का अंतरण न होने पर उस अंतरणकर्ता को प्राप्त होते। तो definitely in case of such transaction transferee's rights are to be protected by the law. How? According to section 49, It has been clear कि if property transferred for consideration and such property or any part thereof is at the date of the transfer insured against loss or damage by fire, then definitely transfer in case of such loss or damage may acquire, may require. In the absence of a contract to the contrary, यदि कोई विपरीत संविदा ना हो तो डेफिनेटली अंतरिती उस इंश्योरेंस कंपनी से होने वाली हानि की भरपाई की जो राशि है उसको प्राप्त कर सकेगा, उसको प्राप्त करेगा, जो कि अंतरणकर्ता एक्चुअल में एक्चुअली वास्तविक रूप से उस बीमा कंपनी से प्राप्त करता है उस Policy के अंतर्गत। और so much thereof as may be necessary, ताकि उस संपत्ति को जो हानि या नुकसान हुआ है उसकी भरपाई करके उस संपत्ति को पुनः उसकी वास्तविक स्थिति में रीइंस्टेट, रीइंस्टेटिंग the property, इसका मतलब उसकी वास्तविक अवस्था में उसको लाया जा सके, उसकी वर्तमान स्थिति को निर्धारित किया जा सके। तो it is very clear according to English law the purchaser of a house which happens to have been insured by his vendor is not entitled to benefit of the policy. परंतु भारत इस अंतर, अं-, संपत्ति अंतरण अधिनियम की धारा उनचास को यदि हम देखें तो उसमें स्पष्ट किया गया है कि जब तक कोई विरोधी असंगत या विपरीत संविदा न हो तो अंतरिति के अधिकारों को इस कानून में संरक्षण प्रदान किया गया है और ये माना गया है कि इस प्रकार का अंतरिति उस संपत्ति को प्राप्त करने का हकदार होगा उस अंतरणकर्ता से, या यदि अंतरिति के पास सक्षम दस्तावेज है, उचित दस्तावेज उसके पास कब्जे में निहित है तो प्रत्यक्ष तौर पर, और नहीं तो अंतरणकर्ता के माध्यम से उस इंश्योरेंस Policy से इंश्योर्ड जो मनी है जो कि उसको लॉस और डैमेज के कारण से प्राप्त करने का हक है, उसको प्राप्त करने का अधिकारी माना गया है। Thank you.